नमस्कार दोस्तों, pm kisan सम्मान निधि योजना की आठवीं किस्त के पैसे अभी तक किसानों के खातों में ट्रांसफ़र नहीं हुए हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये किस्त अभी तक क्यों आपके खाते में ट्रांसफ़र नहीं हुई है और दोस्तों कब तक आपके खाते में ये किस्त आएगी, आपको पूरी जानकारी मिलेगी इस वीडियो में। वीडियो में लास्ट तक बने रहें, स्टेप बाय स्टेप आपको पूरी जानकारी बताई जाएगी। दोस्तों आपको बता दें, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की पहली किस्त जो होती है वो 20 अप्रैल तक आ जाती है, लेकिन इस बार थोड़ी देरी हुई है। देरी का क्या कारण है, इसे जानने के लिए आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना पहली किस्त 20 अप्रैल तक आ जाती थी, इस बार देरी हुई है। तो देरी का कारण क्या है आपको बता दें, आज सरकार जो है वो जल्द ही आपके खाते में दो दो हज़ार रुपये क्रेडिट करने वाली है। इस योजना के तहत तीन किस्तों में किसानों को सरकार के द्वारा छः हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है। आपको आठवीं किस्त जल्दी मिल जाएगी। हालांकि इस किस्त को भेजने में पहले ही थोड़ी देरी हो चुकी है, लेकिन खबर ये है कि अब ये किस्त इसी महीने आ जाएगी, यानी कि मई के लास्ट तक आपको ये किस्त मिल सकती है। कुछ मीडिया रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि कोरोना संकट की वजह से इस बार किस्त आने में देरी हो रही है, लेकिन जिन अपात्र किसानों को पहले इसका लाभ मिल चुका है उनसे पैसे वसूलने की प्रक्रिया भी शुरू कर दी गई है। प्रक्रिया पूरी होने के बाद 9.5 करोड़ किसानों को पहली किस्त के रूप में 19,000 करोड़ रुपए की राशि प्रदान की जाएगी। तो दोस्तों 19,000 करोड़ रुपए की राशि जारी की जाएगी सभी किसानों के लिए। अब दोस्तों आपको बता दें, 1 अप्रैल को आठवीं किस्त की शुरुआत होनी थी, लेकिन अब तक ये खाते में नहीं आई है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो आठवीं किस्त किसानों के खातों में 10 मई तक भेजी जा सकती है। हालांकि अभी केंद्र सरकार की ओर से इसका कोई आधिकारिक ऐलान नहीं किया गया है। अब दोस्तों आपको बताते हैं, अगर आपका pm kisan सम्मान निधि योजना की लिस्ट में नाम है तो आप किस तरीके से अपना नाम चेक कर सकते हैं। दोस्तों pm kisan सम्मान निधि योजना की लिस्ट में अपना नाम चेक करने के लिए सबसे पहले आपको P M Kisan dot G O V dot in website open करनी है। जैसे ही आप इस वेबसाइट को ओपन करेंगे, आपके सामने ये वेबसाइट कुछ इस तरीके से ओपन होगी। यहाँ पर आपको पेज को थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आना है। नीचे की तरफ आने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा बेनिफिशियरी स्टेटस। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप अपना आधार कार्ड नंबर डाल के अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं, या फिर बैंक अकाउंट से चेक कर सकते हैं, या फिर मोबाइल नंबर से। तो दोस्तों सिंपल मैं यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल देता हूँ, उसके बाद यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। तो जैसे ही मैं यहाँ पर एक मोबाइल नंबर एंटर करूँगा तो देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक मोबाइल नंबर एंटर किया है, उसके बाद गेट डाटा पे क्लिक कर देना है। जैसे ही यहाँ गेट डाटा पे क्लिक करेंगे तो आपकी पूरी जानकारी यहाँ नीचे आ जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है F T O is generated payment confirmation is pending. तो दोस्तों अगर इस तरीके से आपका आ रहा है तो दोस्तों आप बेफिक्र रहिए, आपको जैसे ही वहाँ से पैसा डाला जाएगा गवर्नमेंट की तरफ से वैसे ही आपके खाते में आ जाएगा। अगर यहाँ पर कुछ और लिखा हुआ आ रहा है तो दोस्तों आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम आपको रिप्लाई अवश्य करेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।